सब्सक्राइब कीजिए स्मार्टेक इंफो चनल को और बैल अकुंदा भाई ये लेटेस्ट टुक्नाजिय सुडियो सबसे पहले देखने के लिए दोस्तों सैमसंग जी हां सैमसंग लॉंच कर रहा है नया स्मार्टफोन चार कैमरों के साथ जी हां पीची के और चार कैमरा के साथ लॉंच कर रहा है सैमसंग बचट मॉबाल तो ये किस तरह का होगा कैसा होगा ये देखिए पीची के और चार कैमरा ऐसा वर्ल्ड का पहला कैमरा या पहला मॉबाल होगा जो सैमसंग लॉंच करेगा चार कैमरा के साथ तो अब तक हमने देखा तीन कैमरे के साथ ज्यादा तीन सेंसर्स के साथ जो की फर्स्ट हुआई P20 में हमने देखा था फिर OPPO R17 PRO में हमने देखा तो उसके बाद डिरेक्टली सैमसंग लाँच कर रहा है चार कैमरे के साथ वो भी बचट मॉबाल जी हाँ दोस्तो ना कि हाई एंड का मॉबाल बलकि बचट एंड में मॉबाल पेश कर रहा है सैमसंग चार कैमरे के साथ तो दोस्तो ये ऐसा भी नहीं है कि ये सैमसंग ग्यलक्जी ES10 सीरीस होगा या जो सैमसंग का नया मोडल आला है सैमसंग फोल्डेबल नेक्स्ट जेनरेशन जिसे आप फोल्ड करकर रख सकते हो नहीं उसमें आएगा जी हाँ ये कुछ हट के रहेगा ये ग्यलक्जी सीरीस में भी हो सकता है या नहीं भी हो सकता है या कुछ नया सीरीस में लाँच होगा बट एक नया सब ब्रैंड में भी लाँच कर सकता है Samsung ऐसा Ice Universe एक Reliable Source के वोर से हमें पता चला है जुन्हेंने ट्वीट किया था Twitter पे जहां पर उन्हें ट्वीट किया था Samsung is coming with camera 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 It means it is coming with 4 cameras rear cameras इनकाम बतलव है यहां पर Samsung आ रहा है market में 2018 के end तक 4 rear cameras के साथ एक budget end मोबाल पेश कर रहा है तो यह काफी अच्छी बात लगी मुझे दोस्तों क्योंकि यह Galaxy S10 में नहीं होगा और नहीं फोड़ेबल स्मार्टफोन में हो गया बलकि कुछ यूनिक अलग सा Samsung पेश कर रहा है तो यह नया जो टेक्नोलोजी आर यह वह काफी अच्छी होगी और इसमें मिनिममम आप 60 मेड़ा पिक्सल तक कैप्चर कर सकते हैं ऐसा कंपनी का दावा है और इसा सोसस के पास से हमें इंफार्मिशन मिला है तो दोस्तों यह था एक चोटा सा इनपरमिशन और सविडियो आपको पसंद है तो पहलीजियक लाइक किजिए श्येर बीचे किजिए और इंसे रुद्द रुडियों